यहां पर सेल्फी पॉइंट रहेगा दोनों साइड में और इंट्रेंस आपका उड़ है का एक्जिट यह रहेगा और इसका थीम क्या रहने वाला यानि दिल्ली का लाल किला लेकर आई थी यह तो दोस्तों फिर से निवड़े में आप सभी का स्वागत है कैसे आप लोग सांदार होंगे और मजे में होंगे तो दोस्तों एक नए से पंडाल को लेकर फिर आपका भाई आपके साथ हाजीर हो चुका है तो चलिए इसके वारे हम थोड़े से बात कर लेते हैं अभी हम लोग पहुंच चुके हैं पटेल चौक पे और पंडाल है दौलत राम चौक है क्योंकि भाई इसका जो जगह था उसका रण से नहीं जहां पर पिछले साल बना था उस जगह पर अभी हम लोग आ चुके हैं पटेल चौक के पास और आपको बताने वाले हैं इसका थीम क्या रहने वाला है क्या कुछ रहने वाला सारा कुछ बताएंगे डीटेल से चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को सामने में इंस्टाग्राम की आईडी मेंसन हो रहे हैं जरूर फॉलो कर लीजिएगा दोस्तों अगर मैं बात करनों कि जैसे ही आप पटेल चौक आएंगे तो जैसे ही आप चौदे मल्ला के तरफ निकल जाएंगे ना तो और से अब सामने आपको एक पंडाल दिख जाएगा जो कि दौलत राम चौक के द्वारा बनाया जाता है काफी खुपसूरत काफी भब भी बना जा रहा है जो कि आपकी लगभब मैं इसकी उचाई की बात कर लूँ तो आपको 40-50 फीट रहने वाला है तो दोस्तों पंडाल के अंदर जाने से पहले मैं बात कर लूँ कि सामने में जैसे यह आपको दिख रहना यहां पर सेलफी पॉइंट रहेगा दोनों ज़ेंगे इस सामने से अंदर जा सकेंगे और अंदर में आपको परतिमा का दर्शन करने मिलेगा फिट इस रास्ते आप बाहार निकल जाएंगे लियूपैतिमा का माधुरुगा की धर्शन करने आपको सामने मिल जाने वाला है जोकि काफी खुब्सूरत भी राता है और वीष भी राता है तो अबी अगरU बात्यक करने वालेजिक तीन चया रहने वाला तो यह आदिवासी थीम ने वाला है जो कि लंगोंग्रा थे पारा में भी बन रहा है वहां पर आदिवासी ह特ु रहा है अगर पिछले बार की करनूं तो भाईली का लाल कि लेकर आई थी यह कलब और इस बार आपको आदिवासी थीम देखने को मिलने वाला और अगर मैं इसकी बात कर लो तो आप पंडाल देख लिए कितना काफी खुब्सुरत लग रहा और इसमें ना बांस बीट तरह तरह डीजाइन के कपड़े भी भी बाते कर लिया था और मैं वाज करनूं एक खुशी की बात है और यह जो मेंबर है ना हमारे सब्सक्राइबर ही है हमारे फ्रेंड ही है तो वह बताए हुए थे एप्रोक्स साथ से दसला का खर्च आने वाला इस पंडाल में आपको इस दुर्गा पुजा को और भी बेतर बनाने के लिए आप लोग के सामने आ चुका है डांडिया सेवेंथ अडिसन सो तो आपको अगर मैं बात कलनू कि दीन बार अक्टूबर को डांडिया नाइट सो होने जा रहा है जो कि चंतकला गाडन में होगा और इसकी पासे जो है बहुत लिमिटेट पास है अगर आप अभी बुक नहीं किया तो स्क्रीम पर नंबर सो हो रही हूँ वहाँ जाके जल्दी से अपना पासेश बुक किजिए आप अपना मनोरंजन नहीं कर पाएंगे इस कारण से जाईए जल्दी से पासेश बुक किजिए तो दोस्तों अग मैं बात करनों कि माल्दा से भी आए हो हैं कौलकाता से भी आज हैं यानि दो जगह का कारिकर आपको इस पंडाल में काम करते हुए दिख जाएंगे और जैसे ही आप अंदर जाएंगे तो अंदर में यूनिक से पता चली है वह आपको बता देते हैं सबसे पहले महां दुर जोगा मिराजमान होगी और उसके चाड़ो तरब मतलब जूट से परसुराम सीब जी का सभी में मतलब उस साइड भी और इस साइड भी आपको फ्रेमिंग किया हुआ तांडव वला लूक मिल जाएगा जो कि आपको सेल्फी में चार्चान लगा देने वाला भाई सब काम ह रहे हैं आपको पता सेल्गा होगा और यह हमारे सब्सक्राइबर जो कि कलब के मेंबर भी है ना तो इस बार क्या तांडव होने वाला है वो सब को देखते रहे हैं दोटकाम चोकदुर पूजा समीति इस बार क्या लाया है अच्छा पिछले बार भी भाई साब पिछले ब देखते हैं और मैं बात करनों कि पंडाल जो है काफी खुबसूरत रहता है और कठियार के लोग इस पंडाल को खुबसूरती से निहारते भी है और अपना फोटो कैमरे में कैद करते भी है तो मैं बात करनों की दौरत लहाम चौक का पुजा समीति का यह ऑफिस हो गया नहां ओफिस में आब आपढ़ाम से बैट सकते हैं विष्राम कर सकते हैं क्योंकि बाई साब पंडाल देख देखते बहुत से लोग ठक भी जाते ह। तो ऑफिस बनाया है आपकी सेवा में हैं यह लोग तो दोस्तों अगर मैं बात कर लों कि यह पंडाल आपको पूरी अच बाई गार्डन गार्डन हो गया क्योंकि आप लोग का भाई भर भर के कॉमेंट आ रहा है कि संग्राम संग सन अप इंडिया उस सभी का वीडियो सूट हो चुका है इसके बाद आप लोगो देखने को मिलेगा इतना बेसबरी और थोरा सब बेसबरी कर लिजे तब तक के इस वीडियो को लाइक किजेगा जादा जादा सेर किजेगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई लव यू आल